नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Study With Rahish में। दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं Bihar Daroga excise कांस्टेबल परीक्षा 2023 के रिगार्डिंग। दोस्तों, BPSSC आयोग ने ऑफिशियल वेबसाइट पर एक इम्पोर्टेंट नोटिस जारी किया गया है। जी हाँ दोस्तों, इस नोटिस में क्या बताया गया है आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखें। अगर चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें फ्यूचर में लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाने के लिए। तो दोस्तों देख सकते हैं, बिहार पुलिस अवर सेवा आयोग पटना के द्वारा एक छब्बीस छः दो हज़ार तेईस को शाम में ये नोटिस जारी किया गया था। मद्य निषेध उत्पाद एवं निबंधन विभाग में अवर निरीक्षक मद्य निषेध बिहार अग्निशमन सेवा अनुमंडल अग्निशमनालय पदाधिकारी पद हेतु प्रारंभिक लिखित परीक्षा ई प्रवेश पत्र संबंधी सूचना। यहाँ दोस्तों देख सकते हैं, यहाँ पे फाइनली एग्जाम डेट और एडमिट कार्ड डेट घोषित कर दिया गया है। यहाँ पे देख सकते हैं जो तिरपन पद के लिए रिक्ति आया था, इसका यहाँ पे देख सकते हैं इनका जो एग्जाम है सोलह जुलाई 2023 को रविवार को कंडक्ट होने जा रहा है। और दोस्तों पूरा एग्जाम का शेड्यूल यहाँ पे भी दे दिया गया है कि आपको कब रिपोर्ट करना है, आपका कब से एग्जाम कंडक्ट कराया जाएगा। दिनांक सोलह सात दो हज़ार तेईस रविवार को एग्जाम होगा। एक पाली में ही एग्जाम कंडक्ट कराया जाएगा क्योंकि छोटा एग्जाम है। परीक्षा अवधि दो घंटे का होगा और दस बजे पूर्वाह्न से आपको बारह बजे तक परीक्षा पड़ेगा। अभ्यर्थियों का जो रिपोर्टिंग टाइमिंग है नौ बजे है और नौ थर्टी में आपको यहाँ पे गेट क्लोज हो जाएगा। तो दोस्तों आप लोग को साढ़े नौ बजे से पहले पहले एग्जाम सेंटर में प्रवेश पाना होगा। वही दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग का एडमिट कार्ड जो है ई प्रवेश प्रारंभिक लिखित परीक्षा उम्मीदवार हेतु ई प्रवेश पत्र आयोग की वेबसाइट पर दिनांक तीस छः दो हज़ार तेईस से उपलब्ध रहेंगे। यानी दोस्तों आप लोग तीस जून से आप एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकेंगे। तो दोस्तों BPSSC आयोग देख सकते हैं कितना फास्ट काम कर रहा है और आगामी आने वाले Bihar Daroga में भी इसे अनुमान लगा सकते हैं कि आपका जो एग्जाम है जैसे ही नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा उसको जस्ट एक से दो महीने के अंदर में ही एग्जाम कंडक्ट करा लिया जाएगा। तो दोस्तों एक बहुत बड़ी अपडेट है और यहाँ पे पूरा डिटेल देख सकते हैं। अगर आपका कोई एडमिट कार्ड में त्रुटि हो, अगर डाउनलोड नहीं हो पा रहा है तो आप तेरह सात दो हज़ार तेईस को पूर्वाह्न दस बजे से संध्या पाँच बजे तक आप पुलिस आयोग के ऑफिस हार्डिंग रोड पटना से आप डुप्लीकेट ई प्रवेश पत्र प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप फॉर्म अप्लाई किए हैं तो पेपर देने के लिए रेडी हो जाएं क्योंकि आपको अब ज़्यादा समय नहीं बचा है। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे स्पेशल इंस्ट्रक्शन भी दे दिया गया है कि आप लोग को क्या-क्या ले जाना है, क्या नहीं ले जाना है। और आपको यहाँ पे ओ मार्कशीट का भी इंस्ट्रक्शन दे दिया गया है, रोल नंबर, प्रश्न पुस्तिका, ये कैसे आपको फिल करने हैं। तो ऐसे ही latest अपडेट के लिए मेरे चैनल पर बने रहें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।